हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Realme 12x Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फ़ोन से ना कॉल conference call kaise kare सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, conference call करने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन का जो कॉलिंग का ऐप होता है ना, इसे ओपन करना है। कॉलिंग के इस ऐप में आप आपको कोई भी एक नंबर यहाँ पे डायल करना है, ठीक है। मैं यहाँ पर एक नंबर डायल कर लेता हूँ। अब देखिए, जैसे ही ये सामने वाला पर्सन जो है कॉल को रिसीव कर लेता है, मैं आप, आपको आगे का प्रोसेस आपको समझाता हूँ, ठीक है ना। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर जो हमारा कॉल रिसीव हो गया, काउंटिंग यहाँ पे चलने लगी है। अब आपको करना क्या है, नीचे जो ऐड कॉल का ऑप्शन है, ऐड कॉल पे टैप करना है। अब आपका एक कीपैड जो है यानी कि डायल पैड दोबारा से ओपन हो जाता है, ठीक है। अब यहाँ पर आपको कोई ना दूसरा नंबर यहाँ पे डायल करना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे एग्जांपल के लिए कस्टमर केयर का नंबर डायल कर लेता हूँ। अब देखिए, जब ये दूसरा नंबर भी कॉल रिसीव कर लेता है ना, तो यहाँ पे काउंटिंग चलने लगती है। अब आपको करना क्या है, नीचे जो मर्ज कॉल का ऑप्शन है ये शो हो जाता है, मर्ज कॉल, मर्ज कॉल पे टैप करना है। तो यहाँ पर ये जो आपकी कॉल है ना, ये आपकी conference call में इस तरीके से बदल जाती है, ठीक है। तो इस तरीके से आप जो है ना अपने मोबाइल फोन में ईजिली जो है conference call कर सकते हैं, ठीक है। अब मैं आपको कुछ डिटेल में बातें यहाँ पे समझा देता हूँ। देखिए दोस्तों, conference call करने से ये होता है कि कोई भी पर्सन जो है ना होल्ड पे नहीं रहता है, ठीक है। कोई भी पर्सन होल्ड पे नहीं होता है। आ, ये जो दो नंबर मैंने डायल किया है ना, और मैं खुद तीसरा हो गया, ठीक है। हम तीनों लोग मिलके एक ही कॉल लाइन पे बात करते हैं, ठीक है। मतलब एक ही कॉल लाइन पे बात कर सकते हैं। तीनों लोग आ, में से कोई भी बोलेगा तो वो सबको सुनाई देगा, ठीक है ना। तो दोस्तों ये सेटिंग जो है ना इस तरीके से काम करती है और तीनों लोग जो है बातें कर सकते हैं एक ही कॉल लाइन पर, ठीक है। आ, ऐसा नहीं है कि conference call में आप सिर्फ दो ही दो ही नंबर आप डायल कर सकते हैं। आप चाहे तो इसकी conference call में संख्या बढ़ा सकते हैं कॉलिंग की। आपको करना क्या है, सिंपली आपको ये ऐड कॉल पे टैप करना है और आपको कोई तीसरा नंबर डायल करना है और तीसरा जो नंबर है वो कॉल रिसीव कर लेता है, फिर उसको आपको जो है मर्ज कॉल पे टैप करना है। तो इसी तरीके से आप जो है और भी कॉलिंग की संख्या बढ़ा सकते हैं, नंबर की संख्या बढ़ा सकते हैं। मैंने अभी तक जो है ना conference call में छः से सात लोगों से अभी तक बात कर रखी है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने आपको फाइनली बता ही दिया है कि आप जो conference call इस तरीके से कर सकते हैं अपने मोबाइल फ़ोन में, ठीक है ना।